आपके सामने एक lock है, इस lock को खोलने के लिए आपको 3 दिजिट का code लगेगा, अब ये code कैसे बनेगा, उसके लिए आपको 6 conditions दी गई है, आपको इन conditions को समझना है और code को निकालना है, आप समय के लिए वीडियो को pause कर सकते हैं, ये बहुत ही अच्छा question है, तो इसको आप झालस है झालस है, आपको समय के समय खोलोगारल स दी देशर नालस हैं, आपको समय को समय कि जरुदाना है, बहू दोलोगार थैस सामना है, शूदा कर समय का रहुत हैiest हम आपको तो जरुदा responder कि उ चलिए इसका आंसर देखते है पहली कंडिशन बोलती है मतलब इन तीनों में से एक नंबर सही है और अपनी जगह पर है इससे कुछ नहीं समझेगा चलिए दूसरी कंडिशन भी देखते है दूसरी कंडिशन कहती है मतलब एक नंबर सही है और गलत जगह पर है अगर आप पहली और दूसरी conditions को combine कर देंगे तो समझेगा कि 6 कभी सही नहीं हो सकता Because पहला बोलता है one number is correct and well placed दूसरा बोलता है one number is correct and wrong placed और 6 दोनों conditions में पहले number पे है मतलब 6 कभी सही नहीं हो सकता तो चलिए 6 को हर जगा से हटा देते है अब तीसरी condition देखते है तीसरी condition बोलती है two numbers are correct but wrongly placed बद तीसरी condition में तो दो ही number बचे है मतलब 0 और 2 दोनों सही number है जो code में जाएंगे लेकिन अभी हम इसकी place नहीं निकाल चकते क्यूंकि हमें ये दो number को तीन जगवा पे डालना है तो चलो चौथी condition देखते है चौथी condition बोलती है nothing is correct मतलब 7, 3 और 8 कोई भी सही नहीं है तो चलो इन तीनों numbers को सारी conditions में से काट देते है चली अब आखरी condition देखते है आखरी condition कहती है one number is correct but wrongly placed मतलब 0 सही है अभी तीसरी condition में 0 second पे था और wrong place था last condition में 0 last पे है और wrongly placed है मतलब 0 पहला digit होगा क्यूंकि ना वो दूसरा है और ना तीसरा है तो चलो 0 तो place हो गया अब first और third condition को देखते है first condition कहती है one number is correct and well placed और यहां सिर्फ 2 बचा है तो यह पक्का हो गया कि 2 code का digit है और तीसरे number पे आएगा तो 0 और 2 यह हमें मिल गए चलो अब second condition देखते है second condition कहती है one number is correct but wrongly placed अब one तो हो नहीं सकता because one दूसरे number पे है और दूसरे number की ही जगा खाली है और condition कहती है wrongly placed तो बचा 4 मतलब 4 सही जवाब है जो दूसरे जगव पे जाएगा तो हमारा code हो गया 042 तो